कहानी बोले हुए सब्द बापस नहीं आते हैं एक बारी किसान ने अपने पडोसी को भला बुरा कह दिया पर जब बाद में उसे अपनी गलती का अहसास हुआ तो वह एक संत के पास गया उसने संत से अपने सब्द बापस लेने का उपाय पूछा संत ने किसान से कहा तुम खूब सारे पंक इखटा कर लो और उन्हें सहर की बीचों बीच जाकर रख दो किसान ने इसा ही किया और फिर संत के पास पहुँच गया तब संत ने कहा अब जाओ और उन पंकों को इखटा करके बापस ले आओ किसान बापस गया पर तब तक सारे पंख हवा से इधर उधर उड़ चुके थे और किसान खाली हाज संथ के पास पहुंचा तब संथ ने उससे कहा कि ठीक ऐसा ही तुम्हारे द्वारा कहे गए सब्दों के साथ होता है तुम आसानी से इन्हें अपने मुख से निकाल तो सकते हो पर चाहकर भी बापस नहीं ले सकते जब आप किसी को बुरा कहते हैं तो वह उसे कश्ट पहुंचाने के लिए होता है पर बाद में वह आप ही को अधिक कश्ट देता है खुद को कश्ट देने से क्या लाब इससे अच्छा तो है कि चुप रहा जाए